हेलो दोस्तों, आज हम मैगी को एकदम नए और अनोखे तरीके से बनाएँगे। इस तरीके से पहले ना आपने कभी मैगी खाई होगी और ना ही बनाई होगी। ये तरीका आपको बेहद पसंद आने वाला है, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही कम समय में ये मैगी झटपट बन के तैयार हो जाती है। ना इसमें ज़्यादा कोई समय लगता है और ना ही इसमें कोई मेहनत। हमने यहाँ पर यिप्पी मैगी के दो नूडल्स लिए हैं। आप चाहें तो इसकी जगह पर कोई और मैगी के नूडल्स भी ले सकते हो। इसके बाद हमने गैस पर एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रखा है। पानी अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक एक करके मैगी के नूडल्स डालेंगे। आप चाहें तो मैगी को थोड़ा सा तोड़ के भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर मैगी को सैगा ही डाला है। मैगी को सैगा डालने से ना इसके नूडल्स थोड़े से काफ़ी बड़े बड़े रहते हैं। अब हम मैगी को ढककर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेते हैं। हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा इसे कुक करना है। ज़्यादा इसे ओवर कुक हम यहाँ पर नहीं करेंगे मैगी को। मैगी को ज़्यादा पकाने से ना मैगी थोड़ी चिपचिपी हो जाएगी और यहाँ पर हमें थोड़ी खिली खिली मैगी चाहिए, इसलिए मैगी जब एक से दो मिनट तक अच्छे से पक जाएगी, इसके बाद हमें गैस के फ्लेम को बंद कर देना है। तो ये देखिए, मैगी जो है बढ़िया तरीके से पक गई है। इसको हमें ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। मैगी में ना हल्का सा कच्चापन होना चाहिए, क्योंकि मैगी समय के साथ अपने आप ही थोड़ी सी पक जाएगी। अब इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर एक छन्नी ले लेना है और सारी मैगी को हम इस छन्नी से अच्छे से छान लेना है। तो ये देखिए, सारी मैगी को मैंने बढ़िया तरीके से छान लिया है इस छन्नी से। अब मैगी के अंदर ना मैगी का ही काफ़ी सारा स्टार्च होता है, तो इसको आपको दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लेना है टैप के नीचे ले जाकर। तो ये देखिए, मैगी जो है बढ़िया से अच्छे से खिली खिली हो जाएगी और भी आप देख सकते हो। मैगी को मैं आपको अपने हाथों से उठा के दिखाती हूँ। देखिए, ये देखने में ही कितनी खिली खिली लग रही है। एकदम इस तरीके की हमें जो मैगी चाहिए। जब सारा पानी मैगी से अच्छे से अलग हो जाएगा ना, तब हम इसे एक अलग प्लेट में पलट लेंगे इस तरीके से। अब मैगी के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए हम इसमें कुछ सॉसेज ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डाला है सबसे पहले ग्रीन चिली सॉस, इसके बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा टोमेटो केचप, इसके बाद मैंने इसमें डाला है एक चम्मच भर की शेजवान सॉस। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा रेड चिली सॉस, इससे ना बहुत ही बढ़िया इसमें तीखा सा टेस्ट आता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट मेकर, मतलब कि मैगी मसाला। तो यहाँ पर आपको अच्छे से मैगी मसाला डाल लेना है, लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि हम यहाँ पर आधा ही मैगी मसाला डालेंगे, बाकी का बचा हुआ मैगी मसाला हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद हमने इसमें डाला है थोड़ा सा सोया सॉस। तो देखिए सारे सॉसेज हमने इसमें डाल लिए हैं। तो सारे सॉसेस को हमें बढ़िया से मैगी में मिक्स कर लेना है, जिससे सभी सॉसेस का जो फ्लेवर होगा ना वो मैगी में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो ये देखिए बढ़िया से हमें सभी सॉसेस को अच्छे से मैगी में मिला लेना है। हमें इसे तब तक मिलाते रहना है जब तक ये सारे सॉसेस मैगी में अच्छे से मिक्स नहीं हो जाते। लगातार आपको इनको अच्छे से चलाते रहना है। तो ये देखिए सारे ही सॉसेस बढ़िया तरीके से मैगी में अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि सारे सॉसेस ना मैगी में अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए, क्योंकि जब तक ये अच्छे से मिक्स नहीं होंगे ना तब तक इनका फ्लेवर अच्छे से मैगी में नहीं आएगा। अब हमने गैस पर एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई में दो चम्मच के करीब ऑयल डाला है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम इसमें एक चम्मच कलौंजी और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे। यहाँ पर आपको लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना है। इसके बाद हमने यहाँ पर तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च डाली है।
अगर आप तीखा नहीं खाते हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। इसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। यहाँ पर ना आपको प्याज थोड़ी बड़ी बड़ी ही काटना है। प्याज के ना हमें थोड़े से बड़े बड़े लच्छे काट के डालना है, इसे दिखने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पर अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, इसको हम दो से तीन मिनट तक ही भूनेंगे जब तक इसमें से अच्छे से कच्चापन नहीं चला जाता। इसको तब तक ही भूनना है। इसके बाद हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। मैंने इसमें एक चम्मच भर के नमक डाला है, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हो। नमक को अच्छे से मिला लेंगे। अब इसके बाद हमने जो आधा मैगी मसाले का पैकेट बचाया था ना, उसको हम यहाँ इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हमें मैगी मसाला डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है अच्छे से प्याज में। तो आप देख सकते हैं कि सारी ही चीज़ें बढ़िया तरीके से भुन गई है। अब इसको हम ज़्यादा नहीं पकाएँगे। अब इसके बाद हमने जो मैगी बना के तैयार की थी ना, उसको अब हम इसमें डाल के बढ़िया तरीके से मिक्स करेंगे। सारी चीज़ों को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे, जिससे सभी चीज़ें अच्छे से आपस में मिक्स हो जाएँ। जब तक ये आपस में अच्छे से मिक्स नहीं हो जाती, हमें इनको लगातार चलाते रहना है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी बढ़िया सी तीखी चटपटी मैगी बनके रेडी हो गई है। ये देखने में ही कितनी टेस्टी है तो आप सोच सकते हो कि ये खाने में कितनी ही टेस्टी होगी। बहुत ही बढ़िया और इसका अलग सा स्वाद है। खाने में बहुत ही गजब की लगती है और बहुत ही गजब का इसका टेस्ट आता है। एकदम मार्केट वाली मैगी भी इसके सामने फेल है। तो एक बार आप इसे ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। तो अब यहाँ पर मैं इसको लास्ट में ना धनिया पत्ता से गार्निश करूँगी। धनिया पत्ता डालने से इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो सभी चीज़ों को हमने बढ़िया तरीके से मिक्स कर लिया है। और यहाँ पर जो हमारी गजब की लाजवाब मैगी बनके तैयार हो गई है, ये देखने में ही कितनी टेस्टी लग रही है दोस्तों, आप देख सकते हो। तो मैंने तो ये टेस्टी सी बढ़िया सी मैगी बना ली है। अब आप इसे कब बनाने वाले हो? मैं तो चलिए इसको सर्व करने एक अलग प्लेट में। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको एक अलग प्लेट में सर्व कर लिया है अच्छे से। आप भी इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। खाने में जो इसका स्वाद है ना, वो एकदम अलग और नया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये हमारी मैगी की नई और अलग रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे आपको हमारी अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगी।